किसी भी पौदे की ग्रोथ के लिए नाइटोजन, फासफोरस और पोटेंशियम की जरूत होती है अगर ये तीन तत्व आपने अपने पौदे में दे दिये तो समझो उसकी ग्रोथ बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता इन तीन तत्व में से एक तत्व यानी पोटेंशियम की आज हम बात करेंगे अपनी इस वीडियो में इसे किस तरह अपने घर पर तियार कर सकते हैं वो भी विल्कुल फ्री में चौक्री किचन में से जो बेस्ट पदात समझकर आप उन्हें फैक देते हैं उन्हीं से हम पोटेंशियम बनाना सिखाएंगे नमस्कार दोस्तों मैं पंकच कुमार स्वागत करता हूं आपका अपने सीटूब चैनल पर दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को कर लिजिए सब्सक्राइब और बेल आइकोन बटन को दबा दीजिए जिससे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मि देख रहे हैं यह मैंने अपनी छथ पर ग्रोंग में बेगन का पौद पधा लगाया हुआ है जिससे आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है और इससका ग्रोंटर करने का एक अच्छा खांसा रही जाना हैं किका मैं सभी प्रकार और्गनिक मितम एसम हमारे पौदे की क्रोध दुग नि हो जाए और ये लिक्विट खाद बनाने के लिए आपको अपनी जेव से पैसे भी खर्च ना करने पड़ें विल्कुल आपने सही सुना आपको अपने जेव से पैसे खर्च नहीं करने पड़ें और आप यह सब कुछ फ्री में बना सकेंगे अगर आप यह सब कुछ जानना चाहते तो प्लीज मेरी वीडियो पर बने रहिए और वीडियो को इसके बिल्कुल ना करें चलिए सुरू करते हैं तो चलिए अब हम बात करते हैं कि पोटेंशियम लिक्विड और अर्गेनिक फेटिलाइजर कैसे तियार करते हैं अपने घर पर वो भी फिरी में तो इसके लिए सबसे पहले हमें एक खाली डबा चाहिए जो खाली डबा जिसका डखकन भी हो या तो आप अपॉलितिन से भी स सकते हैं और इसके लिए हमें सबसे जरूरी है हमारे केले क्यानी केले के चिलके जो भी आप इसे वेस्ट मतलब खराब समझ का फैक जटते हैं बल्कि इसके अंदर सबसे आदा पोशिक्तत तो पाय जाता है इन केले के चिलको आप अपने डबे में इसमें डाल दीजिए कु इसलिए हमें से खाली छोड़ देना चाहिए थोड़ा सा इसे बरने के बाद इसे हम करीब एक हफ्ते के लिए में से च्छाओ वाली जगा पर रख देंगे एक हफ्ते बाद कुछ इस तरीके से यह हमें दिखेंगे और यह पूरी तरह से मतलब कि हमारा ओर्गन की जो आप एक बाल्टी में तकरीमा 15-20 लीटर पानी होगा ठीक है उसमें अब एक जग की मदश से आम इस फटीलाइजर को जो हमारा फटीलाइजर है और गनिक हम इसे उसे निकाल देंगे बाकि जो हमारा जो गेश पता तो से हम अलग रख देते हैं ठीक है अब जो हमारा लिक्विड फैटृटिलाइजर तयार है जो कि अप थोड़ा सा सॉप्ट है नहीं कि हार्ड नहीं जो फोलगर को नुक्सान पोचा है तो दोस्तों तयार हमारा बनाना हमारा और्च वीड फैडिलाइजर अब यह मсол मारे देने के लिए पूरी तरह से त्यार हो चुग तो को मार जो पौदा है हमारा बैगन का जो पौदा है हमीस ड़ करny यह बाकी दोसतों अब तक पर बने रहते हैं तो आपको नएनी वीडियो कि जानकर यह आपको मिलती रहेगी और भी तरह के मतलब कि जो नैट्रोजन फॉस्पृर्स जो अलग तरह के लिक्विड फर्टिलाजर वो हम कैसे त्यार कर सकते हम पहुदेगी और अच्छे से ग्रो कैसे करें और तो इसके लिए आप नेरे चैनल पर बने रही है चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट जरू कर जिएगा थैंक्यू सो मच